जय हिंद, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Amrit Academy पे। हम लोग यूपी पुलिस मैथ की अपनी रिवीजन बैच स्टार्ट किया हुआ है, जिसमें हम लोग PRIVIOUS YEAR QUESTIONS को डिस्कशन कर रहे हैं, ठीक है ना। तो उसी सिलसिले में अभी तक हमने NUMBER SYSTEM का चैप्टर किया था, जिसमें आधे क्वेश्चंस हम लोगों ने कर लिए थे। उसी का ये पार्ट सेकंड है, जिसमें बचे हुए PRIVIOUS YEAR QUESTIONS को हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं अपने इस चैनल पे यूपी पुलिस के लिए जो आने वाला exam है, जो री exam हो रहा है, उसके लिए PRIVIOUS YEAR MATHS और आपके लिए रीजनिंग कंप्लीट कराने वाला हूँ, ठीक है। आ जाइए आज की क्लास को शुरू करते हैं। क्वेश्चन एक बार देख लीजिए आप लोग, ये इस टाइप के इतने सारे हमने क्वेश्चन लिए, सारे PRIVIOUS YEAR QUESTION है, ठीक है। तो आ जाइए आज की क्लास को हम लोग शुरू कर लेते हैं। सॉरी, हाँ देखिए ये पहला क्वेश्चन है, एक बार आप लोग भी इस क्वेश्चन को ट्राई कीजिएगा और उसके बाद सोल्यूशन को देखिएगा, ठीक है। देखिए पहला क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि वह न्यूनतम संख्या ज्ञात कीजिए जिसे बारह हज़ार को एक पूर्ण वर्ग बनाने के लिए गुणा किया जा सके, गुणा किया जाना चाहिए। मतलब बारह हज़ार अपने पास है, इसको हमें क्या बनाना है, पूर्ण वर्ग बनाना है। बारह हज़ार लिखना है, इसे क्या बनाना है, पूर्ण वर्ग बनाना है। तो इसमें हम छोटी से छोटी कौन सी संख्या से गुणा कर दें, ठीक है। देखिए इसको करने के कई सारे तरीके हैं। एक तो तरीका है कि इसका फैक्टर कीजिए, फैक्टर कीजिए और उसमें देखिए कि किसकी पावर इवन नहीं है, वहाँ से हो जाएगा। लेकिन मैं आप लोगों को बिल्कुल आसान तरीका बताता हूँ इसको कैसे करना है। आप लोग ना यहाँ से ऑप्शन से मिनिमम वैल्यू को उठाइए और इससे से मल्टीप्लाई करके देखिए किस पे परफेक्ट स्क्वायर आ रहा है, ठीक है ना। जैसे बारह हज़ार है, ये रहा आपका बारह हज़ार। इसमें क्या करें, सबसे पहले हम लोग मल्टीप्लाई कर देते हैं छोटे दो को, इंटू कर दिया दो, तो ये कितना बन गया आपका चौबीस हज़ार। देखिए दो जीरो तो परफेक्ट स्क्वायर में आएगा, लेकिन क्या चौबीस कभी परफेक्ट स्क्वायर होता है किसी का? नहीं है, पच्चीस होता है, ठीक है ना। उससे छोटा कौन सा होता है, सोलह होता है। तो इसका मतलब ये वाला ऑप्शन तो कट गया आपका। अब वहीं आ जाओ, बारह हज़ार को <clears throat> सॉरी हाँ बारह सौ है, सॉरी बार बार बारह हज़ार बोल रहा हूँ, ये बारह सौ है। बारह सौ को अब हम क्या करेंगे, तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे, क्योंकि स्मॉलेस्ट से मल्टीप्लाई करके परफेक्ट बनाने को बोला है परफेक्ट स्क्वायर। तो दो से थोड़ा सा बड़ा तीन है, तीन को चेक कर लेते हैं, तो कितना आ गया, बारह तीन छत्तीस सौ बन गया। तो देखिए दो जीरो तो परफेक्ट स्क्वायर से आएगा ही, छत्तीस जो है क्या परफेक्ट स्क्वायर है? हाँ बिल्कुल है, तो ये साठ आ जाएगा, ये एक परफेक्ट स्क्वायर बना रहा है। इसका मतलब तीन हमारा आंसर हो सकता है। अभी आगे भी चेक कर लेते हैं। देखिए अब चार से करके देखते हैं, तो बारह सौ गुणा में चार, तो बारह चौक अड़तालीस, ये आ जाएगा अड़तालीस सौ। अड़ता देखिए दो जीरो तो होता है क्या, अड़तालीस परफेक्ट स्क्वायर है, ये नहीं है तो ये भी कट गया, ठीक है। अभी मैं आप लोगों को बताऊंगा कि परफेक्ट स्क्वायर कौन से होते हैं कौन से नहीं, उनको यूनिट डिजिट देख के कैसे चेक करते हैं, ठीक है।
तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। पाँच करके देखते हैं तो बारह पच्चीस साठ, तो ये छः हज़ार हो जाएगा। छः हज़ार भी परफेक्ट स्क्वायर में नहीं आता, तो आपका केवल एक ही आंसर मिल जाएगा। तो आप लोग को फैक्टर करके चेक करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल सा आप लोग क्या करोगे, लास्ट में इनकी मल्टीप्लाई करके देख लो कि कौन परफेक्ट स्क्वायर दे रहा है, ठीक है ना। तो इस तरह से क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है। तो ये 1200 में आपको तीन से मल्टीप्लाई करके आप लोग परफेक्ट स्क्वायर बना सकते हैं आसानी से, ठीक है। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। ये रहा, इस क्वेश्चन में देखिए क्या कह रहा है, एक पाँच अंकीय संख्या है, संख्या ये रहा, इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ। देखिए टू फोर सेवन एक्स और एट, ये पाँच अंक की एक संख्या है। कह रहा है चौवालीस से विभाज्य है, तो x के स्थान पे कौन सी संख्या आ सकता है, ठीक है। चौवालीस की अगर कोई भी संख्या चौवालीस से भाज्य है, इसका मतलब वो चार से और ग्यारह से भाग है, ठीक है ना। ग्यारह का डिविजिबिलिटी रूल अगर आप लोगों से बताऊं मैं, अभी मैंने पढ़ाया तो नहीं है, मैंने सीटेट के लिए पढ़ाया, अगर चाहें तो वहां से देख सकते हैं, अभी यूपी पुलिस के लिए नहीं बताया है, इसमें भी बता दूंगा। देखिए ग्यारह का डिविजिबिलिटी रूल क्या कहता है कि एक छोड़ के एक स्थान पर नंबरों का सम करने के बाद उनका अंतर जो हो वो क्या होना चाहिए, जीरो या फिर ग्यारह का डिविजिबल होना चाहिए। मतलब दो प्लस सात कीजिए प्लस आठ, कितना हो जाएगा, दो प्लस सात और प्लस आठ, इसमें से माइनस कर दीजिए इसको चार प्लस एक्स को, चार प्लस एक्स को, तो आपका इनका जो सॉल्व करने के बाद आए या तो जीरो आ जाए या फिर ग्यारह का कोई डिविजिबल आ जाए, ठीक है ना, ये आता है तो वो संख्या ग्यारह से भाज्य बोली जाती है, ठीक है। तो चलो इसको करके देखते हैं। आठ और दो दस सर सत्रह, ये सत्रह आ गया और इधर कितना आ जाएगा माइनस का चार और माइनस का एक्स आ गया, इज इक्वल टू मान लो जीरो ले लेते हैं, ठीक है। तो सत्रह में से ग्यारह चार चला गया तो कितना आ जाता है तेरह, ठीक है ना, तेरह हो गया, तेरह चार सत्रह होता ना, हाँ, यहाँ से इज इक्वल टू एक्स आ गया, ठीक है। एक मिनट, तेरह एक्स इक्वल टू थर्टीन आ गया, ठीक है। अब देखिए थर्टीन तो ये इससे डिविजिबल नहीं है, इसका मतलब अब देखिए एक सेकेंड एक सेकेंड, माइनस तेरह ना, हमें इसको बनाना है, सॉरी सॉरी एक मिनट, इसको हमें ये बनाना था ना। देखिए सत्रह है माइनस का चार हो जाएगा और ये हो जाएगा सत्रह में से चार गया तेरह हो गया, ठीक है, माइनस एक्स। अब देखिए ग्यारह से डिविजिबल हमें बनाना है, जीरो नहीं ग्यारह का भाग भी बन सकता है, तो x की जगह मैं ऐसा कौन सा नंबर रखूं कि ग्यारह आ जाए, तो x की जगह मैं दो रख देता हूं, तो देखिए तेरह माइनस दो ये आ गया ग्यारह, ग्यारह ग्यारह से डिविजिबल है, ठीक है ना। तो आपको x की वैल्यू कितनी लेनी पड़ेगी, दो लेनी पड़ेगी, ठीक है। मैं डिविजिबिलिटी रूल की एक वीडियो ले आने वाला हूं जिसमें सारे डिविजिबिलिटी रूल trick पे बता दूंगा आप लोगों को, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं अपना।
देखिए इसमें क्या कह रहा है, यदि किसी घन का, घन मतलब क्यूब की बात कर रहा है, घन किया जाए तो किसी का घन, संख्या का घन किया जाए, क्यूब किया जाए तो निम्नलिखित में से कौन सा अंक इकाई स्थान पर हो सकता है, ये पूछा है हमसे, ठीक है ना। तो देखिए सबसे पहले मैं आप लोगों को वर्ग करना और घन दोनों चीज़ें बता देता हूँ। देखिए नंबर ले लेते हैं, जीरो ले लिया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ। इनके इकाई अंक पे कौन कौन से आएंगे अगर वर्ग करेंगे तो, वर्ग और यहाँ पे घन, मतलब स्क्वायर एंड क्यूब पे देखते हैं यूनिट डिजिट पे क्या आता है। जीरो पे तो जीरो ही आएगा हर जगह, वन का स्क्वायर करोगे तो वन ही आएगा, क्यूब पे भी वन आता है लास्ट में। दो का स्क्वायर किया तो चार आएगा, क्यूब किया तो आठ आता है। तीन का स्क्वायर करेंगे तो तीन त्रिक के नाइन और सत्ताईस का सात आएगा। चार चौके सोलह का छः यहाँ आएगा, चार चौके सोलह चौके चौंसठ का चार आएगा यहाँ पे, पाँच पच्चीस पच्चीस का पाँच आएगा यहाँ पे, और पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस का पाँच आ जाएगा। यहाँ से छः छक्के छत्तीस का छः आ जाएगा और छः का क्यूब करोगे छः छक्के छत्तीस छक्का दो सौ सोलह, लास्ट में भी छः आएगा, ठीक है ना, छत्तीस और छक्का छः छक्के छत्तीस, यहाँ पे भी छः ही आना है, ठीक है। सात का किया उनचास का नौ आएगा और सात का क्यूब कितना होता है तीन सौ तिरालीस होता है, तो लास्ट में तीन आएगा। आठ का या क्यूब होता है पाँच सौ बारह तो दो आएगा और आठ अठे चौंसठ ये चार आएगा। नौ का किया स्क्वायर तो नौ नौ इक्यासी एक आएगा, क्यूब करोगे तो कितना आएगा नौ नौ इक्यासी और क्यूब करके देख लीजिए इक्यासी गुणा नौ, नौ एक कम नौ, लास्ट में नौ आएगा। तो देख लीजिए यूनिट प्लेस पे क्या क्या आ सकता है। वैसे ये मैंने डिटेल में बता दिया है लेकिन आपको याद भी रखना है, ठीक है। तो घन वाले के यूनिट प्लेस पे जीरो भी आ सकता है, एक भी आ सकता है, दो भी आ सकता है, तीन भी, चार भी, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, सब कुछ आ सकता है। जीरो से लेकर नौ तक सारे वैल्यू पॉसिबल हैं इस पर जब हम किसी संख्या का घन करते हैं तो आपका आंसर सी वाला करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग क्या बात याद रखोगे, किसी भी संख्या का घन किया जाएगा तो उसके लास्ट डिजिट जीरो से लेकर के नौ तक कोई भी संख्या आ सकती है, ठीक है। ये आंसर हो गया। और अगर यही क्वेश्चन ये मॉडिफाई करके पूछता कि वर्ग करें और लास्ट में क्या-क्या देखने को मिल सकता है, तो देखिए क्या-क्या मिल सकता है, यही मैं बता देता हूँ। जीरो मिल सकता है, एक मिल सकता है, चार मिल सकता है, देखिए एक मिल सकता है, तीन नहीं मिलेगा, तो देखिए दो और तीन ये नहीं मिल रहे हैं, कहीं पे भी नहीं लास्ट में आ रहे हैं। चार मिल गया, पाँच मिल गया, छः मिल गया, सात कहीं नहीं मिल रहा है तो सात नहीं मिलेगा, और आठ भी नहीं मिल रहा है, नौ मिल गया, ठीक है। बाकी ये सारी चीज़ें मिल रही हैं, ठीक है। तो ये देखिए कोई भी अगर आप परफेक्ट स्क्वायर होगा तो उसके लास्ट में इन्हीं में से नंबर कोई आएगा, ठीक है। ये अगर किसी के भी लास्ट में आ गया तो वो कभी भी परफेक्ट स्क्वायर नहीं बनता है। किसी के भी लास्ट में अगर आपने देख लिया दो तीन सात आठ तो वो परफेक्ट स्क्वायर की कैटेगरी में नहीं आएगा, ठीक है। बेसिकली अपने क्वेश्चन का आंसर यही हो गया था, ठीक है। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं।
ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत आसान क्वेश्चन है। कह रहा है कि what will be the twice of दो की घात पचास, मतलब दो की घात पचास का दो गुना कितना होगा। तो बताइए, ये दो की घात पचास है, इसका दो गुना करने का मतलब है दो से गुणा करना, और इसकी दो की पावर क्या मानी जाती है, वन। तो गुणा में, सॉरी दो की पावर या बीस क्यों लिखा है मैंने, सॉरी यहाँ पे जीरो लगेगा, पचास, दो की घात पचास को दो से गुणा करोगे तो पावर ऐड हो जाती है, बेस समान है, पावर को आप क्या करोगे, ऐड कर दीजिए, तो दो की पावर कितनी आ जाएगी, पचास और एक इक्यावन आ जाएगी, ठीक है। तो देखिए ये ए ऑप्शन में दे रखा है, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। अच्छा, इस क्वेश्चन को अभी हम लास्ट में लेंगे, रीजन भी बताएंगे क्यों लास्ट में ले रहे हैं। ये क्वेश्चन दो बार कॉपी हो गया स्लाइड पे, यहाँ पे। अब इसको कर लेते हैं हम सॉल्व। ये भी सारे PRIVIOUS YEAR देखिए जून 2018 में पूछा हुआ है। कह रहा है निम्नलिखित निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सी संख्या वर्ग संख्या नहीं है। इसमें से पूछ रहा है कौन सा परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, वो आपको चेक करना है। मैं आप लोगों को एक trick बताता हूँ कि किसी भी नंबर के लास्ट में अगर 25 आ रहा है तो वो परफेक्ट स्क्वायर होगा कि नहीं होगा, वो चीज़ें डिपेंड करेंगी इसके पहले नंबर पे, ठीक है ना। ये नंबर कैसे होने चाहिए, इनके पहले जो नंबर हो, 25 के पहले जो भी नंबर हो वो दो लगातार संख्याओं के गुणज होने चाहिए, तब जाकर के वो परफेक्ट स्क्वायर बनता है, ठीक है ना। जैसे देखिए 625 है, ये एक परफेक्ट स्क्वायर है। देखिए 25 तो परफेक्ट स्क्वायर होता है, मैंने बताया इसके पहले जित जो नंबर है दो लगातार नंबर का गुणज होना चाहिए, तो दो तिहाई छः, दो और तीन लगातार नंबर है उनका गुणज छः है, तो इसका मतलब ये स्क्वायर होता है, ठीक है। ये याद रखना, इसको किसी दिन मैं डिटेल में भी बताऊंगा, ठीक है। ये हो गया। वहीं अगर मैं बाल बात करता हूँ, मान लो अब इनमें आ जाते हैं, जैसे 56 है पहला ऑप्शन, 56 और 25, 25 है, इसके ये पहले के जो नंबर हैं दो लगातार नंबर के गुणज होने चाहिए। तो देखिए सात अठे छप्पन, सात गुणा आठ है ना, लगातार है, ये परफेक्ट स्क्वायर है। हमसे क्या पूछा है, कौन सा नहीं है, तो 25 वालों के लिए ये trick है। अब देखिए दूसरा है बहत्तर पच्चीस, तो 25 है लास्ट में, तो इसके बचे हुए संख्या लगातार गुणज होनी चाहिए। तो आठ निम बहत्तर होता है, आठ निम बहत्तर, देखिए आठ और नौ लगातार का गुणज है, तो ये भी स्क्वायर है, तो ये भी आपका आंसर नहीं होगा, दोनों आंसर कट गए। तीसरा देख लेते हैं छत्तीस और पच्चीस, ये देखिए पच्चीस है लास्ट में। trick क्या कहती है हमारी कि जो पहले के नंबर हैं दो लगातार अंकों के गुणज होने चाहिए। तो छत्तीस बताइए क्या दो लगातार अंकों के गुणज से बन सकता है? ये तो छः गुणा छः, ये तो एक ही संख्या के गुणा से बन रहा है, इसका मतलब ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। उसने हमसे पूछा है कि जो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है वही बता दो, तो यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नब्बे को चेक कर लेते हैं, नब्बे पच्चीस ये है कि नहीं, लास्ट में पच्चीस है। trick कहता है कि दो लगातार संख्याओं का गुणज होना चाहिए, तो नब्बे दो लगातार हो जाएगा ना, नौ गुणा दस, तो दो लगातार संख्याओं का गुणज है, इसका मतलब ये भी परफेक्ट स्क्वायर की कैटेगरी का है, ठीक है ना। I hope ये trick आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो गई होगी, ठीक है। इस पे एक दो क्वेश्चन और प्रैक्टिस कीजिएगा, अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है।
मैं किसी दिन इसको डिटेल में बताऊंगा कैसे स्क्वायर लिया जाता है, इस रूट कैसे लिया जाता है, परफेक्ट स्क्वायर परफेक्ट क्यूब कैसे चेक किए जाते हैं, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं थोड़ा। ये क्या कह रहा है, नीचे दी गई कौन सी संख्या बारह से पूर्णतः विभाज्य है। अच्छा देखिए, बारह से अगर कोई संख्या विभाज्य है, इसका मतलब कि ये किससे किससे विभाज्य होगी, चार से भी होगी और तीन से भी होगी। तीन का डिविजिबिलिटी रूल क्या कहता है, मैं डिविजिबिलिटी रूल का पूरा चैप्टर लाने वाला हूँ, मैं बता देता हूँ। कोई संख्या तीन से अगर भाग होती है तो संख्याओं का योग भी तीन से भाग होता है, ठीक है। जैसे बारह भाग हो रहा है तो दो और एक तीन, तीन भी भाग होगा, इनके संख्या का योग भी क्या होता है, तीन से भाग होगा। तो पहले यही चेक कर लेते हैं इसमें कौन सा तीन से भाग होने वाले हैं, सबके संख्या का योग। संख्या का योग ऐसे करेंगे कि हम बना लेंगे कौन सा बना रहा है हमारा, दो नंबर या तीन नंबर मिल करके कौन जो है तीन से डिविजिबल है। तो देखिए सात एक आठ चार बारह, तो बारह तीन से डिविजिबल है, इतना कट गया। चार चार आठ बचा केवल, आठ जो है तीन से नहीं भाग जाता है, तो ये जो है बारह से भी भाग नहीं जाएगा, तो ये आंसर नहीं हो सकता हमारा, ठीक है। इसमें तीन तीन की डिविजिबिलिटी चेक करते हैं, छः कट जाएगा, छः तीन से कटता है, और क्या हो जाएगा आठ दो दस और आठ अट्ठारह, अट्ठारह भी कटता है, ये भी हट गया, यहाँ केवल पाँच बचा, अंकों का योग पाँच आएगा। पाँच छः तीन से भाग नहीं होता, तो ये भी आपका आंसर नहीं होगा, क्योंकि जो संख्या तीन से कटेगी वही बारह से भी कटेगी। यहाँ आ जाइए, देखिए छः कट गया, नौ कट गया, तीन कट गया, सात चार ग्यारह, ग्यारह भी तीन से भाग नहीं होता, ये भी आंसर नहीं होगा। इसको चेक करते हुए देखिए सात और दो नौ कट रहा है, आठ दो दस और पाँच पंद्रह, ये भी कट रहे हैं, पूरी संख्या कट रही है तीन से, ठीक है, तीन से डिविजिबल है, तो यही एक ही आंसर बचा, तो ये आंसर हो जाएगा। अगर आप नहीं भी चेक करते तभी एक ऑप्शन बचा है तो वही आंसर होता है, ठीक है। ये 2018 में पूछा हुआ है आपका। यहाँ तक क्वेश्चन कर लिए हम लोग। आज ये नेक्स्ट क्वेश्चन को भी डिस्कस कर लेते हैं। देखिए क्या कह रहा है, नीचे दी गई संख्याओं में से कौन सी संख्या 24 से पूरी तरह विभाज्य है। अब 24 का डिविजिबिलिटी रूल क्या कहेगा, कोई भी संख्या अगर 24 से कटेगी तो वो 8 से भी कटेगी और साथ ही साथ 3 से भी कटेगी, ठीक है। 8 और 3 से कटने वाली संख्या हम ढूंढ लेते हैं, ठीक है। 8 तो बाद में ढूंढेंगे, आसान होता है 3 का, सबसे पहले हम लोग 3 वाले को ढूंढ लेते हैं। यहाँ आ जाइए, 3 से देखिए चार चार आठ चार बारह, ये कट गए तीनों, सात और एक आठ, आठ आया अंकों का योग, ये तीन से नहीं जाता है तो ये आंसर नहीं होगा, ठीक है। इसको चेक कीजिए, छः कट गया, आठ दो दस और आठ अट्ठारह, ये भी कट गया, पाँच बचा अंकों का योग, तो ये भी नहीं कट रहा है तीन से। इसको चेक कीजिए, छः कट गया, नौ कट गया, तीन कट गया, सात चार ग्यारह, ग्यारह भी तीन से नहीं कटता, ये भी आंसर नहीं होगा, तो C option sorry D option आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। I hope आप लोग समझ गए होंगे। अगर केवल तीन के ही डिविजिबिलिटी से सारी चीज़ें आंसर मिल जा रही तो अब अगर नहीं मिलता, अगर मान लो दो ऑप्शन मैच करते तो हम आठ का डिविजिबिलिटी भी चेक कर लेते, ठीक है। आपका, आप लोगों को आठ की डिविजिबिलिटी शायद पता होगी, नहीं होगी तो जान लीजिए कि लास्ट के तीन नंबर अगर आठ से कट रहे हैं तो सारी नंबर जो है आठ से कटते हैं। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपने।
हंड्रेड परसेंट पे, ठीक है, ये रहा। ये क्या कह रहा है कि यदि चार बटा पाँच, बारह बटा दस, एक्स बटा छः, नौ बटा दो है तो एक्स का मान बताइए। देखिए इस तरह से कैसे क्वेश्चन करते हैं। चार बटा पाँच है, अनुपात है बारह बटा दस है, समानुपात दे रखा है कितना, एक्स बटा छः अनुपात नौ बटा दो। तो देखिए सबसे पहले हम लोग क्या काम करेंगे, एक चीज़ आप लोग ये ध्यान रखना, कभी भी दो नंबर इस तरह से दिए हो पी बटा क्यू समानुपात आर बटा एस, तो देखिए ये दोनों में भी कुछ कॉमन है तो कट जाता है, इनमें भी कुछ कॉमन है तो कट जाता है, इन दोनों में भी कुछ कॉमन है तो वो भी कट जाते हैं, इनमें अगर कुछ कॉमन है तो ये भी कट जाते हैं, ठीक है, इस बात का ध्यान रखना। तो उसी से हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। देखिए पाँच एक कम पाँच, पाँच दूनी दस, दो से इसको काट दिया छः बार में, चार और छः का सिंप्लीफाई करोगे तो दो दूनी चार, दो तिहाई छः, तो ये आ गया दो अनुपात का तीन आ गया, समानुपात कितना, इसको ज़रा सॉल्व करते हैं, दो एक कम दो, दो तिहाई छः। अब देखिए यहाँ तो एक्स है नहीं कटा, तीन का सत्ताईस में गुणा कर दो तो ये बन जाएगा एक्स अनुपात, सॉरी सत्ताईस में करो नौ में, तीन निम्मा सत्ताईस, ये आ गया आपका, ठीक है। तो अब देखिए क्या है, ये समानुपात क्या होता है, ये आ, ये वाला जो तीन है ना, ये इसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ये इसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो तीन में कितने का गुणा, कितने गुना है सत्ताईस, नौ गुना है, गुणा नौ, तीन नवा सत्ताईस आया, ठीक है। इसका मतलब x क्या होगा, दो का नौ गुना होगा, तो दो गुणा नौ करोगे तो कितना x की वैल्यू आ जाएगी, अट्ठारह, ठीक है। तो x की वैल्यू आपकी अट्ठारह आ जाएगी, कि जो कि डी ऑप्शन में दे रखा है। आई होप ये क्वेश्चन भी आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। और भी इसके तरीके हैं, आप लोग अदर तरीके से भी कर सकते हो, लेकिन मैं जो सबसे आसान तरीका है वो बता रहा हूँ। मैं अदर तरीके से भी इसको करवा सकता हूँ, क्रॉस मल्टीप्लाई करके भी आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। ये ये आपका आंसर हो गया। आप लोग को आसान से आसान वाला मैं बताऊँगा, क्योंकि ये रिवीजन बैच है, हम लोग रिवाइज कर रहे हैं क्वेश्चंस को। आ जाइए ये क्वेश्चन देख लेते हैं। कह रहे दो सौ छप्पन के वर्गमूल और सोलह के वर्गमूल का गुणनफल ज्ञात करें और फिर परिणाम जो है उसका भी वर्गमूल निकालो। देखिए दो सौ छप्पन का वर्गमूल कितना आएगा बताइए, ये दो सौ छप्पन किसका वर्गमूल होता है, ये होता है आई थिंक सोलह का, चेक कर लेते हैं एक बार। देखिए वर्गमूल निकालने का भी तरीका मैंने आप लोगों को बताया था। लास्ट में छः आ रहा है तो छः किसके परफेक्ट स्क्वायर में आता है, छः छः के छत्तीस और चार में आता है, या तो छः आएगा या फिर चार आएगा। लास्ट में दो बचा है, दो किसके परफेक्ट स्क्वायर के आसपास है, एक के और दो दूना चार और दो के, तो पास किसके पड़ रहा है दो, एक के स्क्वायर के कि चार के पास पड़ रहा है, एक के ज़्यादा पास है तो पहले तो यहाँ एक आएगा यूनिट डिजिट पे। अब इसमें बड़ा वाला आएगा कि छोटा वाला आएगा ये यहाँ से पता चलेगा कि दो जो है चार के ज़्यादा करीब है कि एक के, तो बताइए दो किसके करीब है, एक के करीब है, तो ये चौदह हो जाएगा, तो इसका स्क्वायर रूट चौदह होगा। क्रॉस चेक करना चाहे तो कर सकते हैं, चौदह चौका छप्पन कि छः कैरी पाँच, चौदह कम चौदह पाँच, चार पाँच नौ उन्नीस, सॉरी एक मिनट यहाँ पे चेक कर लेते हैं क्रॉस, एक आ जाएगा, दो सौ छप्पन लिखा है ना, हम्म, ये एक हो जाएगा और यहाँ पे दो दूना चार, ये चार के ज़्यादा पास नहीं एक के है तो एक तो एक आएगा और ये इसमें छः छः के छत्तीस और चार, ये छः आएगा लास्ट में क्योंकि ये सोलह का परफेक्ट स्क्वायर बनेगा। सोलह छः छः के छत्तीस के छः कैरी तीन, छः कम छः तीन नौ, एक छः के छः, एक एक कम एक, छः नौ छः पंद्रह पाँच, एक एक दो सौ छप्पन, ठीक है ना। तो मैं trick आपको फिर से समझा दूंगा, इसमें कुछ मिस्टेक रह गई होगी जब ये सेटिस्फाई नहीं हो रहा है, ठीक है। तो ये देखिए, पहले तो ये जान लीजिए कि दो सौ छप्पन किसका स्क्वायर रूट है, सोलह का, तो ये हमें यहाँ से पता चल गया सोलह आ गया। और कह रहा है सोलह, अब जो यह दे रहा है सोलह का वर्गमूल चार आ गया। अब इनके गुणनफल करिए, सोलह चौके चौंसठ आ गया। कह रहा है जो गुणनफल करने के बाद जो परिणाम आया उसका फिर से वर्गमूल लीजिए, चौंसठ का भी रूट ले लीजिए, ठीक है। तो कितना आ जाएगा बताइए, आठ अटे चौंसठ। ये कुल मिला के ये, ये कहना चाह रहा था कि अंडर रूट में दो सौ छप्पन गुणा में सोलह और ये जो आएगा उसका फिर से रूट ले लेना, ठीक है, ये कहना चाह रहा था। तो ये आपका आंसर आ गया आठ, जो कि सी ऑप्शन में दे रखा है, ठीक है। और भी कोई क्वेश्चन है? ये लास्ट क्वेश्चन था इसका। और जो क्वेश्चन मैंने छोड़ा था एक बार मैंने आप लोग को वो भी दिखा देता हूँ कि उसमें क्या करना है। ये रहा, देखिए ये थोड़ा सा लेंदी है, इसलिए जैसे पेपर में भी आप लोग जब करें ना तो पहले जो आप लोगों को आ रहे हैं आसान क्वेश्चन है उनको कर लीजिएगा, फिर हम अपना लेंदी वाले क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा। उसी तरीके के लिए मैंने इसको छोड़ा था कि इस तरह से अगर कुछ भी बड़ा दिखता है तो आप लोग लास्ट में करिएगा, ठीक है। देखिए क्या कह रहा है, छः लगातार विषम संख्याओं का योग सबसे बड़ी संख्या के दो गुने से अड़तीस अधिक है, छः संख्याओं का योग निकालें। तो देखिए छः लगातार विषम संख्याएं लिख लेते हैं हम लोग, पहले मान लेते हैं एक एक्स है तो दूसरी कितनी हो जाएगी एक्स प्लस टू, सम संख्या जोड़ते हैं तभी तो विषम बनती है। एक्स को वन ले लीजिए तो देखिए वन प्लस टू थ्री आ गया। अगला कौन सा आता है विषम संख्या, एक्स प्लस फोर, अगला कौन सा आएगा एक्स प्लस सिक्स, अगला एक्स प्लस एट और फिर एक्स प्लस दस। एक दो तीन चार पाँच छः, ये छः लगातार विषम संख्याएं हमारे पास आ गई, ठीक है। अब इसमें हमसे क्या बोला हुआ है, योग सबसे बड़ी संख्या के दोगुने से इन सब का योग करना है, तो सबको जोड़िए कितना आ जाएगा, x कितनी बार आया है छः बार, तो छः एक्स प्लस दस और आठ अट्ठारह, अट्ठारह और ये दो बीस, चार चौबीस, छः तीस, तीस आ गया, इनका सम हो गया। कह रहा है कि योग का बड़ी संख्या के दोगुने से अड़तीस अधिक है, ये जो सम आया है बड़ी संख्या इसमें क्या होगी x प्लस दस, तो x प्लस दस से योग अड़तीस अधिक है तो प्लस अड़तीस ये आ गया। और हमसे क्या पूछा हुआ है, छह संख्याओं का योग निकालिए, तो इतनी की वैल्यू पूछा हुआ है, तो पहले x कैलकुलेट कर लेते हैं हम लोग, ठीक है। चलिए ये छः एक्स आ गया, यहाँ से देखिए अड़तीस और दस अड़तालीस हो जाएगा और तीस इधर जाके माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो पहले तो x को इधर ले आइए, छः x minus x is equal to अड़तीस और दस अड़तालीस माइनस तीस, अड़तालीस फोर्टी एट माइनस तीस कितना आ जाएगा, आठ और चार में से एक गया ए, ये आ गया, चार में से तीन गया एक आ गया, ठीक है ना, यही ना, अड़तालीस में से तीस गया अट्ठारह आ गया, तो छः एक्स में से सही जा रहे हैं ना हम लोग, अड़तीस ही तो बोला है, थर्टी एट अधिक है, ठीक है, ये आ गया। छः एक्स, एक्स प्लस टेन, तो एक इधर आ गया पाँच एक्स और ये माइनस तीस, अड़तीस दस अड़तालीस, अड़तालीस में से तीस चला गया तो अट्ठारह, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से आ जाएगा पाँच एक्स, पाँच एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, अट्ठारह आ गई, तो यहाँ से एक्स कितना आ जाएगा, अट्ठारह बटा में पाँच, ठीक है, ये आ गया। अब हमसे पूछा है क्या, सबका <clears throat> सम पूछा है, तो ये रहा सबका सम, ये हमसे निकलवा रहा है, आई थिंक कुछ गलत हुआ है क्या, दो गुने से बड़ी संख्या के दो गुने से अड़तीस अधिक है, सॉरी इसके दो गुने से, तभी तो मैं का कैलकुलेशन कैसे मिस्टेक हो रही है, तो बड़ी संख्या का दो गुना करिए, यहाँ पे दो आ जाएगा ना, अब ये इसे सही कर लेते हैं, पहले यहाँ पे टू एक्स आएगा, ठीक है, और ये आ जाएगा दस दूनी बीस, तो यहाँ से इसके कैलकुलेशन एक बार फिर से कर देते हैं, सॉरी फॉर माई मिस्टेक, ये मैंने पढ़ने में थोड़ा सा भूल कर दिया, बट आप लोग एक बार में देखेंगे तो आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। ये आ जाएगा आपका सिक्स एक्स प्लस थर्टी, यहाँ तक तो ठीक है। अब ये दो गुना बोला है तो ये दो एक्स हो जाएगा प्लस दो दहा में बीस और प्लस अड़तीस, ये आ गया। अब तीस को उधर ले जाओ माइनस इधर ले आओ, तो ये आ जाएगा चार एक्स बचेगा, इधर जाएगा तो अड़तीस में से तीस गया तो आठ बचा और बीस में आठ जोड़ दोगे तो अट्ठाईस आ जाएगा, ठीक है। अब एक्स आ जाएगा आपका कितना, अट्ठाईस बटा चार, तो चार एक कम चार, चार सत्ते अट्ठाईस, एक्स की वैल्यू पता चल गई कितनी है, सात, ठीक है। अब हमसे क्या पूछा है, सबका सम, सबका सम कितना आया था, छः एक्स प्लस तीस, तो यहाँ कैलकुलेट कर दीजिए कितना आएगा, छः गुणे सात प्लस तीस, छः सत्ते बयालीस और तीस कितना आ जाएगा, बयालीस प्लस तीस, ये आ जाएगा आपका बहत्तर, सेवेंटी टू, ठीक है। तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये थोड़ा सा लेंदी था इसीलिए मैंने इसको लास्ट में लिया था, आप लोगों से पहले भी बता दिया, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन को जैस जब आपको कभी लगे कि कोई क्वेश्चन लेंदी है तो पेपर के टाइम में भी आप उसको क्या करेंगे, लास्ट में करेंगे, ठीक है। तो आज एक चैप्टर हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में जब लेके आएंगे मैथ का तो अपना सरलीकरण वाला चैप्टर लेके, उसमें भी मैं आपको बहुत आसान trick बताने वाला हूँ, ठीक है। तो आज की वीडियो को यहीं तक रखते हैं, थैंक यू सो मच, फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye, take care.